आज हम देखेंगे आंकड़े, उनका अर्थ, अभिलेखन और संगठन के उदाहरण। विज्ञान की 40 अंक की परीक्षा में 26 विद्यार्थियों ने निम्नलिखित अंक प्राप्त किए। ज्ञात कीजिए 25 से कम अंक कितने विद्यार्थियों को प्राप्त हुए हैं? 30 से अधिक अंक कितने विद्यार्थियों को प्राप्त हुए हैं? यहाँ 26 विद्यार्थियों के विज्ञान की परीक्षा के अंक दर्शाए हुए हैं। हमें यह ज्ञात करना है कि 25 से कम अंक और 30 से अधिक अंक कितने विद्यार्थियों को प्राप्त हुए हैं। यहाँ पर सूचना बेतरतीब ढंग से दर्शाई हुई है। हम सीधे से गिनकर भी उत्तर दे सकते हैं, परंतु इस तरीके से अंकों की गिनती करने में गलती होने की संभावना ज़्यादा है। अगर हम आंकड़ों को सारणी में संगठित करें तो पूछे गए प्रश्नों का उत्तर सरलता से दिया जा सकता है। साथ ही साथ गलती होने की भी संभावना कम हो जाती है। इसके लिए हमें आंकड़ों को एक सारणी में संगठित करना होगा। हम सारणी में दो स्तंभ बनाएँगे, एक अंकों के लिए और दूसरा विद्यार्थियों की संख्या के लिए, और एक एक कर सारणी में दी हुई सूचना को संगठित करेंगे। अब सारणी तैयार है और सारणी से हम ये आसानी से पता कर सकते हैं कि 25 से कम अंक पाँच धन दो धन एक धन एक धन एक बराबर दस विद्यार्थियों को प्राप्त हुए हैं और 30 से अधिक अंक पाँच धन दो बराबर सात यानी सात विद्यार्थियों को प्राप्त हुए हैं। अगला उदाहरण, दो किलोमीटर दौड़ की प्रतियोगिता को समाप्त करने के लिए 30 विद्यार्थियों ने निम्नलिखित समय लगाया। इस सूचना को मिलान चिन्हों का प्रयोग कर सारणीबद्ध कीजिए। इसके लिए हम इस प्रकार से सारणी बनाएँगे। इसमें पहले स्तंभ में मिनट में समय दर्शाएँगे, दूसरे स्तंभ में मिलान चिन्ह दर्शाएँगे और तीसरे स्तंभ में विद्यार्थियों की संख्या दर्शाएँगे। अब हम दी संख्याओं में पता करेंगे कि सबसे छोटी संख्या कौन सी है। यहाँ चार सबसे छोटी संख्या है, इसलिए हम इसे पहली पंक्ति में समय के स्तंभ में लिखेंगे। अब हम दी संख्याओं में चार को खोजते जाएँगे। हमें यहाँ चार दिखाई दे रहा है। हम इसे काट देंगे ताकि इसकी गिनती फिर से न हो। इसे काटकर हम सारणी के मिलान चिन्ह के स्तंभ में एक खड़ी लकीर खींचेंगे जो व्यक्त करती है कि चार एक बार आया है। इसी तरह हम चार को खोजते जाएँगे और मिलान चिन्ह बनाते जाएँगे।
हम देखते हैं कि यहाँ चार मिलान चिन्ह बने हैं, जिसका अर्थ है कि दी संख्याओं में चार, यह संख्या चार बार आई है। चार की गिनती अब समाप्त हो गई है। अब हम पता करेंगे कि दी संख्याओं में चार से बड़ी लेकिन दी संख्याओं में छोटी संख्या कौन सी है। यह संख्या है पाँच। इसलिए हम समय के स्तंभ में दूसरी पंक्ति में पाँच लिखेंगे। फिर से हम पाँच की गिनती करते जाएँगे और मिलान चिन्ह बनाते जाएँगे। मिलान चिन्हों को देखकर हम ज्ञात कर सकते हैं कि यहाँ पाँच यह संख्या छह बार आई है। इसी तरह हम सारणी को पूरा करेंगे, जिससे हमें ज्ञात होगा कि अगली संख्या छह है, जिसके लिए हम इस प्रकार छह को काटते जाएँगे और मिलान चिन्ह बनाते जाएँगे। मिलान चिन्हों को देखकर हमें ज्ञात होता है कि छह यह संख्या पाँच जमा तीन बराबर आठ बार आई है। इसी तरह संख्या सात की गिनती करते हुए मिलान चिन्ह खींचेंगे। इससे हमें ज्ञात होगा कि सात यह संख्या पाँच जमा पाँच बराबर दस बार आई है। फिर हम नौ की गिनती करते हुए मिलान चिन्ह खींचेंगे। हमें ज्ञात होगा कि नौ यह संख्या दो बार आई है। इस तरह से हमने दी सूचना को मिलान चिन्हों का प्रयोग कर सारणीबद्ध कर लिया है। ध्यान रहे, यह आवश्यक नहीं कि हम सारणी छोटे से बड़े क्रम से ही बनाएँ, लेकिन ऐसा करने से सारणी में सुथरापन आता है। आज हमने देखे आंकड़े, उनके अर्थ, अभिलेखन और संगठन के उदाहरण। अगले वीडियो में इनकी मिथ्या धारणाएँ देखेंगे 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 देखेंगे।